प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्र सरकार के द्वारा गरीबों के पक्के मकान में रहने के सपने को साकार करने के उद्देश्य से जहां एक ओर प्रधानमंत्री आवास योजना का संचालन किया जा रहा है, इसके तहत सीधे लाभुकों के खाते में योजना की राशि भेजी जा रही है। लेकिन सरकार की इस योजना पर सिस्टम से जुड़े उसके ही स्वयंसेवक कुंडली मारे बैठे हैं, जिसके कारण गरीबों के खाते में सरकार द्वारा भेजी जा रही शत प्रतिशत राशि तो पहुंच रही है, लेकिन उस पैसे का संपूर्ण उपयोग लाभुक अपना आशियाना बनाने में नहीं कर पा रहे। ऐसा ही एक सनसनीखेज मामला चतरा जिला मुख्यालय से करीब 14 किलोमीटर दूरी पर स्थित सदर प्रखंड के मोकतमा पंचायत से सामने आया है, जहां गांव के दर्जनों लाभुकों से लाखों रुपए की ठगी की गई। योजना की राशि जल्द से जल्द लाभुकों के खाते में भेजने, जियो टैग व आवास का डिमांड लगाने के नाम पर लाभुकों और ग्रामीणों ने गांव के ही एक युवक निसार अंसारी पर ठगी व अवैध वसूली करने का गंभीर आरोप लगाया है। आरोपी स्वयंसेवक निसार अंसारी ने यूजर और पासवर्ड का गलत इस्तेमाल करते हुए पंचायत के आवास योजना से जुड़े लाभुकों से अवैध वसूली शुरू कर दी। लाभुकों से 1500 से 2500 रुपए तक खाते में जल्द से जल्द योजना राशि भेजने व जियो टैग के नाम पर वसूले गए।
दिक्कत का हुआ है नसार जी हमको जगह से पैसा लिए और फिर पैसा मांग रहे थे। अब हम मुखिया जी जगह फ़ोन किए तो मुखिया जी बोले बोल पैसा किसी को नहीं देना है। तो हमके ये पैसा काहे मांग रहे है फिर? अब हम घर उर ने हम अथी कर दिलिए हम पैसा बोल डलैले ना है। तो कहे बोल मल दे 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 बोल अथी बोल डिमांड लगा देबो पहले नंबर तोर बोल पैसा आ जितो। तभी हमार बीस पच्चीस दिन मतलब ये अथी ऊपरे वाला ढलैवा करके हमार तैयार हो गए अभी तक पैसे न ख्याल।
पैसा लिया नसर मियाँ इतना थी इतना हमसे नसर में पैसा ले लिया है। इतने किया कि इंदिरा आवास के अथी में हम अथी करेंगे वो करेंगे वैसे कर देंगे वैसे कर देंगे। बाकी कुछ नहीं हमसे पैसा ले लिया वो। मैंने झूठ मूठ के अथी कर दिया वो। हम कुछ नहीं चाहते वही कहते हैं कि हम लोग तो गरीब दुखी आदमी ठीक है। हम लोग कमाते हैं खाते हैं तभी होता है ऐसे ना तो होबे नहीं करेगा ऐसे।
पैसवा वही कि बोल पैसा बोल अथी करा देबो बोल कहीं डिमांड लगा देबो अथी वाला कहीं कोची वाला कहा थी पैसा बोल लगा देबो।
कौन बोला?
नसार। हम अपन से हम दिए हैं सर तो हम जान रहे हैं। अब दूसर कोई अभी ये सब दिया कि नहीं दिया सब नहीं बता सकें। पैसा बोल पास करवावेंगे बोल।
पैसे देने के बाद भी जब लाभुकों के खाते में योजना की राशि नहीं पहुंची तो पीड़ित लाभुकों ने मामले की शिकायत पंचायत की मुखिया पार्वती देवी से की, जिसके बाद मुखिया ने प्रखंड विकास पदाधिकारी गणेश रजक को स्वयंसेवक की हरकतों की जानकारी दी, जिसके बाद बीडीओ ने तीन सदस्यीय कमेटी बनाकर स्वयंसेवक पर लगे आरोपों की जांच का निर्देश दिया।
पूर्ण से प्रधानमंत्री आवास योजना चल रहा है, जिसमें लाभ लगभग आवास पूर्ण हो गया है और बचे हुए आवास पूर्ण हो जाएगा। सभी लाभुकों के पास पहुंचकर आवास देख रहे हूँ। अपने पंचायत के स्वयं सेवक नसार अंसारी जियोटेक लेबर डिमांड एवं अन्य योजना से डरा धमकाकर जबरन वसूली किया जा रहा है। लग लगभग मेरे पास आकर लिखित सूचना किया है। मैं इसकी सूचना बीडीओ सर के दी हूँ। अभी तक कोई कार्रवाई नहीं किया है। इस पर कार्रवाई किया जाएगा।
वहीं बीडीओ ने कहा कि जांच कमेटी अगर आरोपों को सत्य पाती है तो संबंधित स्वयंसेवक के विरुद्ध एफआईआर दर्ज कराया जाएगा। साथ ही सभी लाभुकों के पैसे भी लौटाए जाएंगे।
ये मोहम्मद निसार नाम से मुक्तमा पंचायत में आवास मित्र के रूप में काम करने के लिए उनको आईडी पासवर्ड दिया गया था, बट उनको इस शर्त पे आवास काम करने के लिए दिया गया कि यदि वो ससमय आवास का निर्माण करवाएंगे तो नियमानुसार जो उन लोग को इंसेंटिव या प्रोत्साहन राशि मिलती है उसका भुगतान किया जाए। लेकिन ये बात जो सामने खुल के आई है कि किसी भी गलत तरीके से लोगों से पैसे की ठगी की जा रही है, तसीला जा रहा है, तो ऐसे केस में जो भी किया जा रहा है वो बहुत ही गलत है और यदि इस तरह की बात है तो जांच करके इसके ऊपर नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी।
बहरहाल आपको बता दें कि मोकतमा पंचायत सूबे के श्रम नियोजन प्रशिक्षण और कौशल विकास मंत्री सत्यानंद भोक्ता का गृह क्षेत्र भी है। बावजूद इसके सरकारी योजना क्रियान्वयन में पंचायत में इस कदर बिचौलियों का हावी होना अपने आप में एक बड़ा सवाल खड़ा कर रहा है। News Wing के लिए धर्मेंद्र पाठक की रिपोर्ट।